नमस्कार, मैं हूँ आंचल और आप देख रहे हैं db live की स्पेशल रिपोर्ट। लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन की पांचवी बैठक होने जा रही है। इससे पहले की बैठकों में गठबंधन के दलों को लेकर और लोकसभा चुनाव के मुद्दों को लेकर चर्चा हुई है, लेकिन अब वर्चुअल बैठक जो होने जा रही है, बताया ये जा रहा है कि इसमें स्थिति सब कुछ साफ नजर आएगी। सीट शेयरिंग से लेकर तमाम मुद्दों पर चर्चा होगी और सबकी निगाहें इस बैठक पर टिकी हुई हैं। दरअसल इस बैठक में क्या होगा ये सभी जानना चाहते हैं। क्या सीट शेयरिंग पर बन गई है बात? क्या बसपा भी शामिल होने जा रही है गठबंधन में? क्या सपा और बसपा कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ने जा रही है लोकसभा का? किस राज्य में किसे कितनी सीटें मिल रही हैं? सीट बंटवारे पर क्या ऐलान हो रहा है? और दिल्ली और पंजाब में क्या स्थिति है? क्या बंगाल में ममता बनर्जी मान गई हैं? क्या बात बन गई है? नीतीश कुमार को संयोजक बनाने पर क्या मुहर लग गई है? अब ये तमाम सवाल पूछे जा रहे हैं। चलिए इन तमाम सवालों के जवाब आपको देते हैं और ये बताते हैं कि क्या कुछ होने जा रहा है इस बैठक में। दरअसल 28 दलों का इंडिया गठबंधन लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी को मात देने के लिए रणनीति बना रहा है। अब ऐसे में सबसे बड़ी खबर यह है कि सभी दलों में सीट शेयरिंग पर बात बन गई है और चर्चा ये लगातार हो रही थी, लगातार ऐसी खबरें चलाई जा रही थी। जो हमारा दूसरा मीडिया है वो किस तरीके से दिखा रहा था कि भले ही गठबंधन बन गया है लेकिन सीट शेयरिंग पर बात नहीं बन पा रही है। लेकिन अब जो खबरें आ रही हैं और जिस तरीके से ये वर्चुअल बैठक होने जा रही है और वो भी 14 जनवरी से पहले इतनी महत्वपूर्ण बैठक होने जा रही है, अब इसमें यह बताया जा रहा है कि सभी दलों ने स्थिति साफ कर दी है। और इससे पहले आपने देखा कि कांग्रेस की एक बड़ी बैठक हुई थी। कांग्रेस ने अपनी बैठक में जो भी उनके राज्यवर नेता थे उनसे उन्होंने बातचीत की, जो भी कोऑर्डिनेटर नियुक्त किए गए थे उनसे बातचीत की गई और इससे कांग्रेस किस राज्य में क्या स्थिति बनाए हुए है और किस तरीके की वहां की मांगे हैं और वहां की जनता क्या चाहती, उन मुद्दों को कांग्रेस ने अच्छे से उस पर समीक्षा कांग्रेस ने की है और उसके बाद ये बड़ी बैठक जो है वो होने जा रही है। इससे पहले कांग्रेस अपनी मजबूती को भांप चुकी है और इसीलिए सीट शेयरिंग को लेकर बताया जा रहा है कि अब मुहर लग सकती है और लगातार इस बात की चर्चा भी हो रही थी। दरअसल ये वर्चुअल बैठक इसीलिए रखी गई है क्योंकि 14 जनवरी से आप सभी जानते हैं कि rahul gandhi की Bharat Jodo NYAY Yatra शुरू हो रही है, जो कि मणिपुर से महाराष्ट्र तक ये यात्रा है, 20 मार्च को खत्म होगी। अब इससे पहले सीट शेयरिंग पर मुहर लगना ही था। हमने आपको लगातार इसको लेकर खबरें दी हैं और ये बताया है कि 14 जनवरी से पहले इस पर बड़ा फैसला जो है वो लिया जा सकता है। अब ऐसे में तमाम और भी मसले हैं, तमाम और भी मुद्दे हैं जिन पर चर्चा होनी है, चाहे वो यूपी को लेकर हो या फिर बिहार को लेकर हो। बिहार में हमने जो आंकड़े थे आपके सामने रख दिए थे, लगातार बताए कि 16-16 पर बात जो है वो बन रही है और इसके साथ ही कांग्रेस और वाम जो दल हैं उनको भी बिहार में सीटें मिल रही हैं। अब ऐसे ही उत्तर प्रदेश में भी स्थिति बनी हुई है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो निकलकर सामने आ रही है कि इस बैठक में बसपा भी जो है वो गठबंधन में शामिल होने जा रही है। जी हां, 15 जनवरी को मायावती ऐलान कर सकती है कि वो इंडिया गठबंधन में जा रही हैं, लेकिन उससे पहले जो ये वर्चुअल बैठक हो रही है इसमें सीट शेयरिंग को लेकर उत्तर प्रदेश में बसपा के साथ भी बैठक जो है वो हुई है, उसकी भी बात यहां पर की जाएगी, उसके लिए भी सीट शेयरिंग पर चर्चा जो है होगी। और बताया जा रहा है कि कांग्रेस ने सपा को इस पर राजी भी कर लिया है। हालांकि पिछले काफी दिनों से अखिलेश यादव थोड़े नाराज नजर आ रहे थे, लेकिन जो पिछले दिनों उनका बयान आया जिस पर हमने आपको ये बताया था कि अखिलेश यादव ने किस तरीके से अपनी बात रखी है और अपने विधायकों को टोकते हुए ये कहा था कि मायावती सम्मान, मायावती जो है उम्र में बड़ी हैं, वरिष्ठ हैं, उनका सम्मान किया जाना चाहिए, उनका नाम सम्मान से लेना जा, लिया जाना चाहिए। ये बड़ा बयान उनका आया था। इसके साथ ही ये भी बताया जा रहा था कि अगर कांग्रेस चाहती है कि बसपा शामिल हो तो मुझे कोई भी परेशानी, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी अखिलेश यादव कह चुके हैं। अब ऐसे में ये बैठक बहुत ही महत्वपूर्ण हो, हो जाती है। अब ऐसे में जो तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं एक एक करके उनका जवाब भी आपको देते हैं। नीतीश कुमार संयोजक बनाए जा सकते हैं। जी हाँ, ये बड़ी खबर है कि नीतीश कुमार को संयोजक बनाया जा सकता है और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को इंडिया गठबंधन का अध्यक्ष बनाने की बात भी चल रही है। वहीं संयोजक नीतीश कुमार होंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया। चौदह दल की इस बैठक में बड़े जो दिग्गज नेता हैं दलों के, वो शामिल होने जा रहे हैं। अब ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है और किस तरीके से बीजेपी को तगड़ा झटका लगने जा रहा है। एक तरफ राहुल गांधी जो हैं वो 14 जनवरी को Bharat Jodo NYAY Yatra की शुरुआत कर रहे हैं, उससे पहले अगर इंडिया गठबंधन में बात बन जाती है तो इससे बड़ी बात और क्या होगी और इससे बड़ा झटका बीजेपी के लिए और क्या होगा। तमाम जो मुद्दे हैं जिस पर यह लग रहा था बीजेपी की तरफ से अफवाहें फैलाई जा रही थी कि बिहार में सीट शेयरिंग को लेकर मामला नहीं बन रहा है, बंगाल में नहीं बन रहा है, पंजाब में नहीं बन रहा है, दिल्ली में नहीं बन रहा है, महाराष्ट्र में नहीं बन रहा है, लेकिन अब सारे राज्यों की स्थिति साफ हो गई है। और जो महाराष्ट्र में फैसला आया है, आपने देखा जो भी शिवसेना को लेकर जो अयोग्यता पर फैसला आया स्पीकर का, उसको लेकर इंडिया गठबंधन और भी मजबूत हो गया है। उसके बाद ये पहली बैठक है और वैसे देखा जाए तो ये पांचवी बैठक है, लेकिन जो स्पीकर ने फैसला दिया है शिवसेना को लेकर, जो एकनाथ शिंदे हैं वहां के मुख्यमंत्री, उनकी अयोग्यता को लेकर जो फैसला दिया गया है, उसके बाद ये सबसे पहली बैठक है और इसीलिए इंडिया गठबंधन जो है और भी मजबूत है, क्योंकि जो राजनीतिक लड़ाई की बात कांग्रेस कर रही है और सामाजिक और आर्थिक लड़ाई जो लड़ने की बात कांग्रेस की तरफ से की जा रही है, न्याय की बात की जा रही है, कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन में वो सारे मुद्दे उठाए जाएंगे। इसके साथ ही अगर देखा जाए तो ये जो बैठक है इसमें सबसे फोकस, सबसे ज्यादा फोकस जो रखा जाएगा वो ये रखा जाएगा कि चुनाव प्रचार को लेकर कैसी नीतियां बनाई जाए। इसके साथ ही जो घोषणा पत्र होगा वो भी साझा घोषणा पत्र होगा, जो कांग्रेस की तरफ से घोषणा पत्र होगा, इंडिया गठबंधन का अपना घोषणा पत्र होगा, वो जो भी दल इसमें शामिल है अपने अपने राज्यों में उसकी घोषणा करेंगे, क्या कुछ मुद्दे रखेंगे वो भी उस पर भी चर्चा हो रही है। इसके साथ साथ जो बात कांग्रेस की तरफ से की जा रही है जातीय जनगणना को लेकर, तमाम तरह की जो बातें उनके द्वारा की जा रही हैं कि जिस तरीके से मोदी सरकार ने अभी तक जिन जो जनता की आवाज रही है, चाहे वो आर्थिक मोर्चे पर हो, राजनीतिक मोर्चे पर हो या सामाजिक मोर्चे पर हो, उस सबको भी इसमें शामिल किया जाएगा। एक साझा घोषणा पत्र जो है वो तैयार किया जा रहा है और उसको सभी दलों को अपने अपने राज्यों में घोषणा करने की भी बात जो है कांग्रेस की तरफ से की जा रही है। एक तरीके से अगर देखा जाए तो कमान जो है वो कांग्रेस के हाथों में है और नीतीश कुमार जो बाकी दलों को एकजुट कर रहे हैं। और इससे पहले आपने देखा कि तमाम दल जो हैं वो नीतीश कुमार उनको साथ लेकर आए और बात ये भी बताई जा रही है कि जो अभी नहीं है उनको भी नीतीश कुमार ला सकते हैं। अब जैसे कि आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में बसपा जो है वो शामिल हो रही है, हालाँकि कांग्रेस उसे शामिल करा रही है, बात कांग्रेस के साथ ही उनकी चल रही है, लेकिन और भी राज्यों में जहां जहां पर अभी गठबंधन नहीं हुआ है और गठबंधन जहां पर जो दल गठबंधन में नहीं शामिल हुए हैं राज्यों के, वो भी गठबंधन में शामिल हो सकते हैं। इसके साथ ही फोकस इस पर भी रहेगा कि चुनाव जीतने के बाद कौन कौन से गठबंधन से सहायता प्राप्त की जा सकती है, क्योंकि जो ईडी सीबीआई का मामला है लगातार चल रहा है। चुनाव से पहले किस तरीके से पार्टियों को परेशान किया जाता है, एनसीपी को तोड़ा गया, शिवसेना को तोड़ा गया और आप सभी जानते हैं कि तमाम बड़े जो नेता, चाहे वो अजीत पवार खुद ना हो या फिर छगन भुजबल हो और इसके साथ ही प्रताप सरनाईक जैसे जो नेता है महाराष्ट्र में, उन पर ईडी के छापे और तमाम तरह के केस लगाए गए थे। लेकिन जैसे ही वो बीजेपी के साथ आते हैं, जैसे ही एनडीए में शामिल होते हैं, उसके बाद उनके केसों को रफा दफा कर दिया जाता है, जो भी उन पर केस होते हैं उसे हटा दिया जाता है। एक तरीके से ईडी ये कहती है कि फाइल ही नहीं मिल रही है। तो इस तरह के मामले देखे जा चुके हैं। इसीलिए कुछ दल जो हैं वो आना तो चाहते हैं इंडिया गठबंधन में, लेकिन इसी डर की वजह से वो सामने नहीं आ रहे हैं और इसीलिए बताया जा रहा है कि फोकस इस पर होगा कि चुनाव के बाद क्या स्थिति बनती है। अभी तो मजबूती के साथ चुनाव इंडिया गठबंधन लड़ने जा रहा है और इसके साथ ही अगर देखा जाए तो इंडिया गठबंधन की जो मजबूती है उससे बीजेपी डरी हुई है, घबराई हुई है। ये जो वर्चुअली बैठक होने जा रही है, जो बड़े बड़े दिग्गज इसमें शामिल होने जा रहे हैं, सीट शेयरिंग कर सीट, सीट शेयरिंग को लेकर और तमाम मुद्दों को लेकर जो चर्चा हो रही है, इससे पहले ईडी का नोटिस जो है वो बड़े बड़े नेताओं को मिल गया है। चाहे जम्मू और कश्मीर में अगर देखा जाए तो फारूक अब्दुल्ला को भी, नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो प्रमुख है उनको भी ईडी का नोटिस थमा दिया गया है। जो भी ये इस गठबंधन में शामिल है दल, उन्हें लगातार परेशान किया जा रहा है। चाहे झारखंड में हेमंत सोरेन हो या फिर आप आम आदमी पार्टी की हालत देख लीजिए, कई बड़े नेता जो हैं वो जेल में हैं। तो इसी तरीके से डराने धमकाने की कोशिश बीजेपी के तरफ से की जा रही है। तो इसको भी मुख्य बिंदु की तरह से इंडिया गठबंधन देख रहा है, इस पर भी विचार विमर्श किया जा रहा है और किस तरीके से बीजेपी के साथ लड़ाई लड़नी है, खासकर ईवीएम का जो मुद्दा है वो भी इस गठबंधन में लगातार बना हुआ है। इससे पहले 19 दिसंबर को जब दिल्ली में बैठक हुई थी उसमें भी ईवीएम का मुद्दा जोरों शोरों से उठा था और इसके साथ ही उस पर प्रस्ताव भी पास किया गया था। तो चुनाव से पहले ईवीएम का जो मुद्दा है उस पर भी ध्यान इंडिया गठबंधन दे रहा है। इस बैठक में उस पर भी चर्चा होने जा रही है।
तो आपने देखा किस तरीके से तमाम जो चर्चाएं हैं जो सीट शेयरिंग को लेकर है, बताया जा रहा है कि बंगाल में भी बात बन गई है। दो सीट ममता बनर्जी ने देने की बात की थी, लेकिन अब संख्या जो है वो बढ़ गई है और कांग्रेस जो है उस पर मान आ, मान भी चुकी है। तो सारे राज्यों में, चाहे वो पश्चिम बंगाल हो या बिहार हो, उत्तर प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो, पंजाब हो या फिर दिल्ली हो, सारे राज्यों में बात बन चुकी है और इसीलिए ये बड़ी बैठक जो है वर्चुअली बैठक आयोजित की गई है और सभी जो दल के प्रमुख हैं वो बातचीत कर रहे हैं और इसके साथ ही अब कांग्रेस आगे की रणनीति पर चर्चा करेगी, आगे की रणनीति पर काम वो करेगी और 14 जनवरी से राहुल गांधी जमीन पर उतरने जा रहे हैं। उससे पहले की ये सबसे बड़ी बैठक जो है वो है और इससे बीजेपी घबराई हुई नजर आ रही है। देखते रहिए db live, मैं आंचल।